नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मुतांजन की रेसिपी। ये एक स्वीट डिश होती है जो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब भी आपका मीठा खाने का मन करे ना तो आप इसे बनाएं। घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगी। जितने दिखने में ये मज़ेदार है, खाने में भी लाजवाब लगती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमने ले लिए बासमती चावल, ये मैंने एक कप जितने लिए हैं। अब इसे हम दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से ये जो पानी हम निकाल लेंगे और इसी तरह से दो से तीन बार और कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लिया और फिर से पानी इसके अंदर डालकर बीस मिनट तक इसे भिगोने रख देंगे। बीस मिनट के बाद हम गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ पाँच ग्लास पानी, तीन हरी छोटी वाली इलायची और इसे ढककर हम पानी को गर्म कर लेंगे। ढकने से क्या होगा, जल्दी पानी गर्म हो जाता है। तो यहाँ पर जो हमारा पानी है वो अच्छे से गर्म हो चुका है और ये जो चावल है बीस मिनट के बाद हमें क्या करना है, ये पानी निकाल लेना है। और ये चावल इसके अंदर डालने के बाद बीच-बीच में हमें इसी तरह से चलाते रहना है और इसे हमें पूरा नहीं पकाना है, सिर्फ अस्सी प्रतिशत तक ही इसे हमें पकाना है। तो बीच-बीच में इसे चलाते रहें और इसे अस्सी प्रतिशत तक पकाएं। करीब आपको इसमें छः से सात मिनट लगेंगे। तो देख सकते हैं छः से सात मिनट के बाद ये अस्सी प्रतिशत तक पक चुके हैं। तो अब इसे हम एक इस तरह से छन्नी में निकाल लेंगे ताकि जो वो पानी है वो निकल जाए और ये पानी को हम कोई काम का नहीं, इसे हम फेंक देंगे। और ये चावलों को इसी तरह से हम रख देंगे ताकि जो बचा कुचा पानी है वो भी निकल जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पर तीन फूड कलर लिए हैं, ग्रीन लिया है, रेड लिया है और येलो लिया है। इसके अंदर हम हल्का हल्का पानी डालकर इसे मिला लेंगे। ये हमें बाद में यूज़ करना है, पर पहले इसके हम प्रोसेस कर ले रहे हैं। तो यहाँ पर आप जेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्ट डाल सकते हैं। और पाउडर फॉर्म में इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस तरह से कीजिए। अब दूसरी साइड मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई रख दी, उसमें मैंने दो बड़े चम्मच घी डाल दिया है। जैसे ही गर्म हो जाएगा तो पंद्रह से बीस बादाम कटे हुए और एक छोटा टुकड़ा मैंने सूखा नारियल का लिया था जिसे मैंने काट लिया था, ये डालेंगे और इसे हम भूनेंगे हल्का। देखिए दोनों को भूनने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा कप दूध। तो जो भी आप घर में इस्तेमाल कर रहे हैं वो दूध डालें और अच्छे से इसे हमें मिलाना है। तो देख सकते हैं मैंने इसे मिला लिया है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चीनी, तो ये मैं आधा कप डाल रही हूँ। अगर आपको कम मीठा पसंद है तो आप आधा कप से थोड़ी कम भी डाल सकते हो और ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब हमें चीनी को अच्छे से पिघला लेना है। इसी तरह से हम चलाते जाएंगे और चीनी जो है वो अच्छे से पिघल जाएगी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं पूरी चीनी पिघल चुकी है। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये चावल। तो ये पूरे चावल इस तरह से इसके अंदर हमें डाल देने हैं।
तो आप देख सकते हैं मैंने डाल दिया है और अच्छे से इसे हमें मिलाना है। तो ये इस तरह से काफ़ी बढ़िया खुशबू आ रही है और ये जो मुतांजन है खाने में काफ़ी बढ़िया लगता है। तो देखिए इस तरह से मैंने मिला लिया है और अभी जो दूध का दूध है, जो चीनी का पानी है, वो निकलना शुरू हो चुका है। तो ये पानी सूखने तक इसी तरह से इसे हमें पकाना है। तो देखिए अब इसमें से ये छोटे छोटे बबल्स हो रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो जो पानी है और दूध है वो सूखता जा रहा है। हमें पूरी तरह से इसे सुखा लेना है। तो देखिए इस तरह से हल्का रह जाना तो अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर डालेंगे दो चम्मच नारियल का बुरादा और इसे ढककर हम धीमी आंच पर पाँच मिनट तक पकाएँगे। तो यहाँ पर पूरे पाँच मिनट हो चुके हैं। तो चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। तो अभी भी आप देख सकते हैं बिल्कुल हल्का, ना के बराबर पानी रह गया है। तो अब देखिए मैं आपको दिखा दे रही हूँ, बिल्कुल ना के बराबर पानी रह गया है। पाँच मिनट के बाद कुछ इस तरह से ही हो जाएगा। तो जो हमने वो कलर तैयार करके रखे थे ना, वो हम डाल देंगे। तो देखिए सबसे पहले मैं ये हरा कलर डाल रही हूँ, इसी तरह से ये लाल और पीला। और अगर आप जेल इस्तेमाल कर रहे हैं या लिक्विड तो आपको वो डायरेक्ट ही इस तरह से डालना है और अगर आप पाउडर कर रहे हैं तो आपको इस तरह से करना पड़ेगा। अब इसे ढककर हम दो मिनट तक और पकाएँगे ताकि जो वो थोड़ा सा बचा हुआ पानी था ना, वो भी हो जाए। अब हमें चेक करने के लिए जो नाइफ़ है उसे डालना है। देखिए बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है, एकदम सूखा निकल रहा है। यानी हमारा जो ये मुतांजन है बनकर तैयार है। हल्का हल्का इस तरह से मिला लेंगे और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ये रंग भी रंगी है। और एकदम पूरे पूरे जो हमारे चावल एकदम खिले खिले एक एक चावल का जो दाना है वो खिल रहा है, आप देख सकते हैं। और ये सच्ची में खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। ऊपर से हम ये रेड कलर की चेरी डाल देंगे। आप चाहे तो इसके ऊपर और गुलाब जामुन भी डाल सकते हैं, काफ़ी बढ़िया लगता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगी, एकदम बढ़िया। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये मेरी मुतांजन की रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.